नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel राजस्थान बेरोजगार छात्रसंघ पे। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं, राजस्थान High Court की जोधपुर बेंच में एक सिविल रिट पिटीशन संख्या उनतीस सौ इकसठ दर्ज हुई वर्ष 2016 में। मामला है आयुर्वेद चिकित्सकों का। आप देख सकते हैं यहाँ पर काफ़ी सारे जो पेटिशनर हैं, इन्होंने एक साथ जो रिट पिटीशन है वो दर्ज की है और राजस्थान High Court के जोधपुर बेंच ने इसको लेकर फैसला यहाँ पर सुना है। जैसा कि देख सकते हैं, वर्किंग एट गवर्नमेंट आयुर्वेद औषधालय, यहाँ पर जो आयुर्वेद चिकित्सक के रूप में कार्यरत हैं ये सभी कार्मिक, और ये पहले जो है कार्मिक जो संविदा पे लगे हुए थे और वर्ष 2015-16 में ये परमानेंट हुए। इसके बाद इन्होंने यहाँ पर सरकार से गुहार लगाई कि इनकी जो पुरानी सेवा है वो काउंट की जाए, साथ ही साथ इनको Probation पे ना रखा जाए। आप देख सकते हैं करीब 27 जो पेटिशनर हैं, साथ ही इन्होंने पार्टी बनाया state of Rajasthan through principal secretary department of Ayurveda Ajmer और डायरेक्टर आयुर्वेद डिपार्टमेंट जयपुर को। साथ ही आप देख सकते हैं पेटिशनर की ओर से एम एस सिंघवी जो सीनियर एडवोकेट हैं और जिनको असिस्ट किया है अभिषेक मेहता ने। साथ ही सरकार की तरफ से एम एस मिस रेखा चौधरी जो हैं डीवाईजीसी, इन्होंने यहाँ पर पैरवी की। और ऑनरेबल जस्टिस महोदय ने आप देख सकते हैं नौ दो नौ दो हज़ार चौबीस और पाँच आठ दो हज़ार चौबीस यानी कि पाँच अगस्त दो हज़ार चौबीस को ऑर्डर रिजर्व किया था और दो सितंबर 2024 को ऑर्डर प्रोनाउंस यहाँ पर किया था। जैसा कि आप देख सकते हैं, the petitioner who are working as Ayurveda चिकित्सक, यानी कि जो पेटिशनर हैं वो आयुर्वेद चिकित्सक के रूप में department of Ayurveda government of Rajasthan में काम कर रहे हैं और have retired from the post during the pendency of writ petition, have preferred this writ petition under Article 226 of the Constitution of India jointly as a common grievance has been raised herein. तो दोस्तों यहाँ पर जो पेटिशनर हैं वो आयुर्वेद चिकित्सक के रूप में कार्यरत हैं और इन्हों इन्होंने यहाँ पर दो, आ, जो संविधान भारत का जो संविधान है उसके अनुच्छेद 226 के तहत एक जो ग्रीवेंस है, जो पीड़ा है वो उठाई है। The petitioner have been made the following prayers in writ petition. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, by appropriate writ order or direction the respondent may be directed to regularize the service of the petitioner from the date of initial appointment on the post of Ayurveda Chikitsak and grant them regular scale of pay with all consequential benefits. तो यहाँ पर पेटिशनर ने प्रे की है कि इन इन्होंने यहाँ पर जो अपॉइंटमेंट ऑर्डर है उसे वे परंपरा जो इनकी जो सर्विस है वो रेगुलाइज हो चुकी है, परमानेंट हो चुकी है आयुर्वेद चिकित्सक की पोस्ट पे, और इनको नियमित वेतन भत्तों के साथ साथ जो भी बेनिफिट्स हैं वो दिए जाएं। By appropriate writ order or direction, the respondent may directed to count service rendered by the petitioner from the date of initial selection on contractual basis towards probation with all consequential benefit including fixation of pay, confirmation, assured career. तो दोस्तों इन्होंने दूसरी प्रे यहाँ पर माननीय कोर्ट से ये की है कि जो रिस्पोंडेंट हैं, जो सरकार हैं, जो आयुर्वेद डिपार्टमेंट है, उनको डायरेक्शन जारी किए जाएं कि इन्होंने जो Contractual बेसिस पे जो सर्विस की है वो भी इनकी सेवा में काउंट की जाए। साथ ही साथ इनको अभी यहाँ पर Probation पे रखा है तो इनको जो फिक्सेशन के जो पूरा जो बेनिफिट है वो यहाँ पर जो पेमेंट है वो यहाँ पर दिया जाए। साथ ही इन्होंने कहा है बाय अप्रोप्रिएट रिट ऑर्डर और direction in the alternative the respondent may be directed और count to count service of petitioner on subsequent basis from the date of their selection and regular appointment made in the year 2009 with all consequential benefits. तो दोस्तों इन्होंने कहा कि जो पुरानी सेवा है जो संविदा के रूप में इन्होंने की है वो यहाँ पर इनकी काउंट की जाए, गिनी जाए। साथ ही इन्होंने जो चौथी मांग है वो यहाँ पर की है कि by appropriate writ order और direction the action of respondent in paying fix salary during the period of probation by declare illegal, यानी कि इनको जो Probation के रूप में जो Salary दी जा रही है वो उसको इलीगल डिक्लेयर किया जाए, यानी कि अनैतिक घोषित किया जाए। And it may be declared that the petitioner are entitled to regular scale of pay during the period of probation. साथ ही माननीय कोर्ट से इन्होंने गुहार भी लगाई है कि जो रिस्पोंडेंट है, जो सरकार है, जो आयुर्वेद डिपार्टमेंट है, उनको डायरेक्शन जारी किया जाए कि इनको Probation में भी जो रेगुलर पे स्केल है Probation के बाद में बाद की वो यहाँ पर दी जाए। तो दोस्तों मैं बता दूं ये जो मामला है आयुर्वेद चिकित्सकों का है, वो पहले संविदा पे लगे हुए थे, लेकिन सरकार ने इनको बाद में एक विज्ञप्ति जारी करते हुए जो भर्ती है वो जारी करते हुए इनको परमानेंट कर दिया, लेकिन परमानेंट करने के बाद भी इनको Probation पे रखा। 12 से 13 साल की संविदा सेवा देने के बाद भी अब इनको Probation का वेतनमान यहाँ पर दिया जा रहा था। तो इन्होंने एक रिट पिटीशन दायर करते हुए माननीय कोर्ट से गुहार लगाई कि यहाँ पर इनको जो है Probation के बाद की Salary जो है वो दी जाए, साथ ही साथ इनकी जो 10 से 12 साल की जो सेवा है, 12 से 13 साल की जो संविदा के रूप में, वो भी यहाँ पर गिनी जाए। साथ ही आप देख सकते हैं जो आप देख सकते हैं एक एडवर्टाइजमेंट पब्लिश हुआ था 19 दिसंबर 2001 और छः छः अक्टूबर 2003 में, inviting application for appointment on the post of Ayurveda चिकित्सक ऑन कॉन्ट्रैक्ट बेसिस। यानी कि सरकार ने एक 19 दिसंबर 2001 और 6 अक्टूबर 2003 को एक पब्लिक इनविटेशन जो है सार्वजनिक विज्ञापन जारी किया था आयुर्वेद चिकित्सकों की कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे भर्ती करने पर। On the both occasion the select list were prepared on the basis of merit as per criteria determined by the department of Ayurveda. तो यहाँ पर दोनों जो डेट हैं उनको लेकर एक जो सिलेक्शन की जो लिस्ट है वो यहाँ पर मेरिट बेसिस पे बनाई गई, जो भी डिपार्टमेंट का जो क्राइटेरिया था। And the same was were issued on, और जो लिस्ट हैं वो यहाँ पर 14 फरवरी 2002, 9 फरवरी 2004 और 11 नवंबर 2004 को जारी की। आप देख सकते हैं the petitioner were grant appointment on the contract basis on consolidate remuneration and they starting working as such. और इनको यहाँ पर जो आयुर्वेद चिकित्सक के कॉन्ट्रैक्ट बेसिस के पद पर यहाँ पर नियुक्ति दी और एक जो रेमुनरेशन जो मानदेय है उन पे इन्होंने काम करना शुरू कर दिया। इन द ईयर 2008, 2008 में respondent framed the Rajasthan Ayurveda rules, Rajasthan rural Ayurveda Unani homeopathy and natural services rules. तो 2008 में इनके लिए राजस्थान रूरल आयुर्वेदिक, यूनानी, होम्योपैथी और नेचुरल जो सर्विसेज रूल्स हैं वो यहाँ पर बनाए गए। आप देख सकते हैं the initial recruitment was provided to take care of all those Ayurveda चिकित्सक who working on contract basis. साथ ही इन्होंने कहा इन रूल्स में द एडवर्टाइजमेंट 21 जुलाई 2008 was issued inviting public inviting application to fill 320 post of Ayurveda चिकित्सक। और इन नियमों के तहत 21 जुलाई 2008 को एक सार्वजनिक विज्ञापन जारी करते हुए 320 जो आयुर्वेद चिकित्सक की पोस्ट है वो बढ़ने को लेकर एक विज्ञापन जारी किया। The petitioner who was were working on contract basis submitted their application for the selection to the post of Ayurveda चिकित्सक। और जो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे काम कर रहे थे उन्होंने भी इसके लिए आवेदन किया। And after being subjected to selection process their name found place in the select list. और इसके बाद में इनका जो नाम है वो जो भी जो सिलेक्शन की लिस्ट है वो जारी की, उसमें इनका नाम आया। And they were given given appointment to the post of Ayurveda चिकित्सक on substantive basis vide order dated 2 जून 2009। और यहाँ पर इनको 2 जून 2009 के आदेश के माध्यम से इनको नियमित नियुक्ति के जो है ज्वाइनिंग ऑर्डर, जो अपॉइंटमेंट ऑर्डर है वो जारी किए गए आयुर्वेद चिकित्सक के पद में।
साथ ही a bunch of writ petition came to field before the court at Jaipur bench led by civil writ petition संख्या बावन उनसठ स्लैश दो हज़ार नौ चैलेंज द सिलेक्शन प्रोसेस। और यहाँ पर एक जयपुर बेंच में एक रिट पिटीशन दायर हुई बावन उनसठ दो हज़ार स्लैश दो हज़ार नौ और जिसमें सिलेक्शन प्रोसेस को चैलेंज यहाँ पर किया by respondent in pursuant to जो एडवर्टाइजमेंट था 21 जुलाई 2009 का, on the ground that no criteria of selection was prescribed for determination of merit. और यहाँ पर इन्होंने कहा कि यहाँ पर जो सिलेक्शन का जो ग्राउंड था वो यहाँ पर तय नहीं था। The single bench allowed the said writ petition vide order dated उनतीस अप्रैल 2011 and held that the selection and appointment made by the respondent pursuant to the advertisement order dated 21 जुलाई 2008 were illegal. और यहाँ पर जो सिंगल बेंच थे उन्होंने एक आदेश जारी करते हुए कहा जो 21 जुलाई 2008 के माध्यम से जो विज्ञापन जारी किया था, जो सिलेक्शन किया था, जो अपॉइंटमेंट किया था वो इलीगल था। And they were directed to hold fresh selection process और इनको एक नई फ्रेश सिलेक्शन प्रोसेस जारी करने के निर्देश जारी किए। After determining the criteria for selection, और सिलेक्शन का जो क्राइटेरिया है वो तय करते हुए नई भर्ती के आदेश यहाँ पर जारी किए। However, looking to the peculiar fact and circumstances of the case and to avoid surface of public at large in rural areas of absence of Ayurveda Chikitsak, it was directed that till process of selection as per rules 2008, यानी कि इनको निर्देश भी जारी किए कि जब तक जो रूल्स यूनानी होम्योपैथी के जो रूल्स जारी किए थे आयुर्वेद चिकित्सक के 2008 के, उसके अकॉर्डिंग जब तक सिलेक्शन प्रोसेस पूरी नहीं हो जाती ऑन प्रॉपर क्राइटेरिया, यानी कि जो भी क्राइटेरिया निर्धारित की, किया गया उसके अनुसार for selection and determination of merit is undertaken, यानी कि जो भी नियुक्ति रहेगी वो कोर्ट के अधीन रहेगी। Selected and appointment candidates apart from other candidate may not be disturbed. However, if any candidate already appointment was not selected in the previous selection, he was directed to vacate their regular post for newly selected meritorious candidate. तो दोस्तों इन्होंने कहा कि अब जिनका जो सिलेक्शन हो चुका है और जो नई लिस्ट यहाँ पर आप जारी करते हो निर्धारित ग्राउंड के आधार पर उसमें उनका सिलेक्शन नहीं होता है तो उनके लिए एक जो पोस्ट है वो खाली रहेगी। Thus the petitioner continued their service without interpretation, यानी कि बिना किसी बाधा के जो पेटिशनर है उन्होंने अपनी सर्विस चालू रखी। The judgment of single bench was unsuccessfully challenge before the division bench.
of this court by filing a bunch of intra court appeals and dismissing the appeal vide judgment. यानी कि जो सिंगल बेंच का जो ऑर्डर था उसको यहाँ पर डबल बेंच में चैलेंज किया और 31 अक्टूबर 2011 का जो जजमेंट था उसको डिसमिस यहाँ पर कर दिया। The division bench observe that the selection process has been quashed without disturbing the direction issued by single bench. It was made clear that the employee who were serving shall continue to service till fresh uh, selection process is complete. तो यहाँ पर इन्होंने कहा कि बिना किसी सिंगल बेंच के ऑर्डर के और डिस्टर्ब किए हुए जो पेटिशनर है उन्होंने अपनी सर्विस कंटिन्यू रखी और जब तक कि जो फ्रेश सिलेक्शन है वो कंप्लीट नहीं हो जाता। The SLP preferred against the aforesaid judgment also come to dismiss vide judgment 26 मार्च 2012। तो दोस्तों यहाँ पर जो एक एसएलपी भी दायर की गई जिसमें जो जजमेंट था सिंगल बेंच का उसको भी डिसमिस यहाँ पर कर दिया। तो दोस्तों मोटा मोटी इस केस की जो बात है कि जो पेटिशनर है वो यहाँ पर संविदा पर Contractual बेसिस पे आयुर्वेद चिकित्सक के रूप में काम कर रहे थे। बाद में सरकार ने परमानेंट भर्ती की और उस परमानेंट भर्ती में इन संविदा कर्मचारियों का सिलेक्शन हुआ। सिलेक्शन होने के बाद यहाँ पर इनको Probation पे रखा गया विभिन्न ऑर्डर के माध्यम से, या जो भी है, जो जो भर्ती है जिस जिसमें इनका सिलेक्शन हुआ उनको Probation पे रखने के आदेश यहाँ पर जारी किए। लेकिन इन्होंने 12 से 13 साल की जो सर्विस है वो संविदा के रूप में दी, फिर भी इनको Probation पे रखा। इसी को लेकर एक जो रिट पिटीशन है वो जोधपुर बेंच में यहाँ पर दायर की गई, जिसमें विभिन्न आर्टिकल्स का वॉयलेशन करने को लेकर भी यहाँ पर इन्होंने माननीय कोर्ट से रेमेडीज प्राप्त की, जिसमें माननीय कोर्ट ने इनकी जो पुरानी सर्विस है संविदा के रूप में वो काउंट करते हुए इनके जो पूरे जो वेतन भत्ते हैं जो फिक्सेशन के बाद में दिए जाते हैं इनको Probation में देने के जो आदेश हैं वो जारी यहाँ पर किए। जैसा कि आप देख सकते हैं इन्होंने यहाँ पर regularization of the service of petitioner from the date of their initial appointment on Contractual, यानी कि इनकी जो प्रारंभिक जो सेवा है उससे इनको नियमित मानते हुए इनकी पूरी सर्विस काउंट करने के निर्देश जारी किए हैं। साथ ही साथ फिक्सेशन के बाद में इनको वेतन भत्ते देने के भी डायरेक्शन माननीय कोर्ट द्वारा जारी किए हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं।
साथ ही विभिन्न रूल्स का भी हवाला यहाँ पर दिया है, चाहे वो राजस्थान होम्योपैथी यूनानी या आयुर्वेद चिकित्सक रूल्स हों। साथ ही साथ इन्होंने कहा है कि ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे लगे हुए थे। इसके बाद में जो सिलेक्शन प्रोसेस है यहाँ पर चाहे वो 2009 की हो, वो यहाँ पर रेगुलर अपॉइंटमेंट जारी करने के लिए जारी की गई थी। और during the entire period of 2009 से लेकर 2015 the petitioner were working against the substantive post of Ayurveda चिकित्सक, यानी कि जब तक इनकी जो भर्ती है वो कंप्लीट नहीं हुई वर्ष 2000 से 9 से लेकर 2015 में जब इनको अपॉइंटमेंट मिला तब तक ये कंटिन्यू काम कर रहे थे पब्लिक इंटरेस्ट में। साथ ही साथ जब इनकी जो यहाँ पर फाइनल जो अपॉइंटमेंट जारी किए थे इसके बाद में इनको Probation पर रखा। इसी को लेकर यहाँ पर इन्होंने रेमेडीज़ माननीय कोर्ट से प्राप्त की है और माननीय कोर्ट ने आदेश जारी करते हुए विभिन्न आदेशों का हवाला जारी किया, चाहे वो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट हो, Central Inland Water Transport Corporation Limited and another's versus North, आप देख सकते हैं जो भी है जो केसेस हैं उनका यहाँ पर हवाला दिया है। साथ ही आयुर्वेद चिकित्सक welfare association Jaipur versus state of Rajasthan and others उन्नीस सौ सत्तानवे का केस हो, चाहे वो अन्य जो भी केस हों उनका हवाला देते हुए यहाँ पर इनको जो है प्रभावी इन्होंने इनकी पैरवी थी और इनके पक्ष में यहाँ पर माननीय कोर्ट ने फैसला यहाँ पर सुनाया है। साथ ही साथ सरकार को निर्देश जारी किए हैं कि इनकी जो पुरानी सेवा है संविदा के रूप में इसको काउंट किया जाए। साथ ही साथ इनको जो Probation में जो फिक्सेशन के बाद का जो वेतनमान है वो यहाँ पर दिया जाए। जैसा कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, ये काफ़ी बड़ा आदेश है, करीब 21 से 22 पेज का जो दोस्तों यहाँ पर जो आदेश है वो माननीय कोर्ट ने जारी यहाँ पर किया है, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। साथ ही साथ आप देख सकते हैं, पहले मैं पूरा जो जो जजमेंट है वो मैंने आपको मैं सिंपल वे में सिंप्लीफिकेशन करते हुए आपको यहाँ पर समझाया। तो दोस्तों जो भी संविदा कर्मचारी, माननीय कोर्ट ने यही कहा, जो संविदा कर्मचारी संविदा के रूप में काम करता है उसके बाद में किसी भी भर्ती में उसका अगर सिलेक्शन होता है, उस सरकार परमानेंट करती है कोई भर्ती निकाल के, तो उसको उसकी जो पुरानी सर्विस है वो काउंट करते हुए फिक्सेशन के बाद के जो वेतन भत्ते हैं वो दिए जाएंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं बता देता हूँ, the writ petition is allowed in part, the respondent are directed to include the service rendered by the petitioner on the post of Ayurveda चिकित्सक फ्रॉम ईयर 2002 से लेकर 2004 for the purpose of calculating qualifying service of for pension.
साथ ही माननीय कोर्ट ने ये भी डायरेक्शन जारी किए कि पेंशन प्रकरण के लिए इनकी जो सर्विस है, इन्होंने जो Contractual बेसिस पे जारी की थी 2002 या 2004 से, वो भी यहाँ पर पेंशन प्रकरणों को लेकर काउंट की जाए। The action for the respondent in subjected that petitioner to probation on fixed remuneration vide appointment order 25 August 2015 is declare invalid and consequently. और जो 25 अगस्त 2015 का जो इनको फिक्स रेमुनरेशन का आदेश था उसको यहाँ पर इनवैलिड घोषित किया है और इन्होंने कहा कि they shall be entitled to full remuneration applicable for the post of rural Ayurveda चिकित्सक from the date of their joining in pursuance of order dated 25 अगस्त 2015। तो दोस्तों इन्होंने कहा कि जो 25 अगस्त 2015 का जो आदेश था जिनको इनको फिक्स रेमुनरेशन पर यहाँ पर ज्वाइन करवाया गया, उसको यहाँ पर इन्होंने इनवैलिड घोषित किया है और ज्वाइनिंग डेट से इनको फुल रेमुनरेशन देने के जो आदेश हैं वो रूरल आयुर्वेद चिकित्सक की पोस्ट पे फुल रेमुनरेशन के आदेश यहाँ पर जारी किए हैं। The respondent shall make necessary fixation of pay the petitioner and given them arrear of salary for entire period commencing their date of joining in year 2015। और साथ ही साथ सरकार को, आयुर्वेद डिपार्टमेंट को इन्होंने जो डायरेक्शन है वो जारी किए हैं कि वर्ष 2015 से जब ये नियमित हुए तब से आज दिनांक तक का जो इनको एरियर है वो भी यहाँ पर दिया जाए। The petitioner who have uh, superannuated from the services upon entering the age of retirement during the pendency of writ petition shall be also be entitled above relief. और साथ ही इन्होंने कहा कि अगर कोई जो पेटिशनर वो रिटायर भी हो गया है तो उसको भी ये बेनिफिट यहाँ पर दिया जाए। तो दोस्तों यहाँ पर माननीय कोर्ट ने आदेश जारी करते हुए इनकी पुरानी जो सर्विस है Contractual बेसिस पे वो काउंट करने के निर्देश जारी किए हैं। साथ ही साथ इनको वर्ष 2015 से जब इन्होंने रेगुलर सर्विस के रूप में ज्वाइन किया तब से लेकर आज दिनांक तक का जो एरियर है वो भी देने के निर्देश यहाँ पर जारी किए हैं। साथ ही साथ पेंशन प्रकरण में इनकी जो पुरानी सर्विस है संविदा के रूप में वो भी काउंट करने के आदेश जो हैं वो जारी कर दिए हैं। तो दोस्तों माननीय कोर्ट ने यहाँ पर आदेश जारी करते हुए आ, सरकार को निर्देश दिए हैं कि इनको जो है वो निस्तारण इस रिट पिटीशन के अकॉर्डिंग किया जाए। वर्ष 2015 में जब ये परमानेंट हुए तब से इनको जो चाहे वो मौद्रिक बेनिफिट हो चाहे वो अमौद्रिक बेनिफिट हो, वो सारे यहाँ पर बेनिफिट दिए जाएं। साथ ही साथ वर्ष 2015 से लेकर आज तक का जो एरियर है वो भी माननीय कोर्ट ने देने के निर्देश यहाँ पर दिए हैं।
साथ ही साथ पेंशन प्रकरण को लेकर इनकी जो पुरानी कॉन्ट्रैक्ट की जो सर्विस है वो भी काउंट करने के निर्देश यहाँ पर माननीय कोर्ट ने जारी किए हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आपने देखा, आयुर्वेद चिकित्सकों के परिलाभ से जुड़ी याचिका आंशिक रूप से स्वीकार, कोर्ट ने कहा नियुक्ति की तारीख से करे पेंशन की गणना। तो पेंशन प्रकरणों को लेकर माननीय कोर्ट का स्पष्ट डायरेक्शन है कि जो संविदा की सेवा इन्होंने दी है वो भी पेंशन प्रकरणों में शामिल की जाए। और यहाँ पर वर्ष 2015 से लेकर आज तक का इनको जो एरियर का जो है भुगतान है वो यहाँ पर किया जाए। साथ ही साथ इनको Probation में जो रेगुलर जो वेतन भत्ते हैं नियमित कर्मचारियों की तरह देने के डायरेक्शन यहाँ पर जारी किए। राजस्थान High Court की जोधपुर बेंच ने ग्रामीण आयुर्वेद चिकित्सक के पद पर नियुक्त याचिकाकर्ताओं को राहत देते हुए कार्य ग्रहण कार्यभार ग्रहण करने की तारीख से ही विशेषाधिकार अवकाश का हकदार माना है। इसके साथ ही कोर्ट ने नियुक्ति आदेश के तहत याचिकाकर्ताओं को नियत पारिश्रमिक पर परिवीक्षा के अधीन आदेश के को अवैध घोषित यहाँ पर कर दिया है। जस्टिस फरजद अली की एकल पीठ में याचिकाकर्ता विजय कुमार जोशी व अन्य की ओर से वरिष्ठ अधिवक्ता एम एस सिंघवी व उनके सहयोगी अधिवक्ता अभिषेक मेहता ने याचिकाकर्ताओं का पक्ष रखा। याचिकाकर्ता में बताया याचिका में बताया कि याचिकाकर्ता राजस्थान सरकार में आयुर्वेद विभाग के अधीन आयुर्वेद चिकित्सक के पद पर कार्यरत हैं। याचिका के लंबित रहते हुए आयुर्वेद चिकित्सक के पद पर सेवानिवृत्त भी हो चुके हैं कई जो याचिकाकर्ता। याचिकाकर्ताओं द्वारा प्रारंभिक चयन अनुबंध के आधार पर जो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस है पर की तिथि से वेतन निर्धारण, स्थायीकरण, सुनिश्चित कैरियर प्रगति आदि सहित सभी परिणामी लाभों के लिए परिवीक्षा के साथ ही उनके चयन और नियमित नियुक्ति की तारीख से मूल आधार की गणना की जाए। माननीय कोर्ट ने सुनवाई के बाद आदेश पारित किया कि जो पेटिशनर है उनकी पेंशन की गणना उनकी कॉन्ट्रैक्ट की जो सर्विस है उनकी तारीख से की जाए। कोर्ट ने 25 अगस्त 2015 के तहत याचिकाकर्ताओं को जो फिक्स रेमुनरेशन पर जो Probation पर रखने के जो आदेश हैं उसको अवैध इनवैलिड घोषित कर दिया। साथ ही 2015 के आदेश के अनुसरण में कार्य ग्रहण करने की तारीख से ग्रामीण आयुर्वेद चिकित्सक के पद पर लागू पूर्ण पारिश्रमिक के हकदार यहाँ पर होंगे, यानी कि इन्हों इनको वर्ष 2015 से फुल जो वेतनमान है वो दिया जाएगा। साथ ही 2015 में कार्य ग्रहण करने की तिथि से प्रारंभ होने वाली संपूर्ण अवधि के लिए जो बकाया वेतनमान है, जो एरियर है, उसको भी देने के डायरेक्शन जारी किया। कोर्ट ने कहा कि याचिका के लंबित रहने के दौरान अगर कोई कार्मिक सेवानिवृत्त हो चुका है तो उसको भी ये समस्त जो लाभ हैं वो यहाँ पर दिए जाएंगे।
Video पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ लाइक और शेयर करना न भूलें। आपके अपने यूट्यूब चैनल राजस्थान बेरोजगार छात्रसंघ को सब्सक्राइब या सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब बटन के साथ ही बेल आइकन है उस पर भी क्लिक करें ताकि आने वाले लेटेस्ट वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। धन्यवाद दोस्तों, thank you for watching राजस्थान बेरोजगार छात्रसंघ।